हेलो गाईज नमस्कार परणाम मैंनिर भाई सर एक बार फिर से आप लोग सभी का हमारे ओनलाइन पेटवाम यूडू फाइबर पर स्वागा थे तो मेरे दोस्त मेरे भाई जितने लोग यूपी पूलिस कॉंस्टेवल के त्यारी करना चाहते थे हो जाओ सभी लोग तयार क् 23 दिसंबर को यूपी गौर्वर्मेंट ने बहुत बड़ी वेकेंसी जारी कर दिया है एक नोटिफिकेशन के तुरू आप लोग को बता दिया है कि इस बार सबसे बड़ी पूलिस वेकेंसी निकल के जो आई है वो यूपी से निकल कर आई है तो आज मैं आप लोग को बता आया है CSC, OBC, EWS का कितनी वेकेंसी है सारी चीजे आपको एक एक करके बताने वाला हो तो इस वीडियो को शुरू से अंतक देखिएगा ताकि जब आप को आपको हरे कि पहले से पता होनी चाहिए तो न लबेट किजिए आना सीधे लेते हैं हम लोग हरे चीज़ों को सिलब भागना से बताना क्या करते हैं आपको स्टार्ट करते में रहां टर परदेश सरकार में अपने लगभग लगभग पे यूपी गौवर्मेंट ने डाल रखा है देखे यह विग्यापन अनसुसंगत सुचनाय बोर्ड की बेवसाइट ना यूपी पीवी डॉट जी ओवी डॉट इन पर उपलवद रहेगी किर्प्यास समय सार नहीं देखे अब देखे आईए आपको सारा डिटेल जनकारी आ देखे पुलीस में पुलीस में आरची नागरिक पुलीस के पदोपर सीधी भरती है 2023 के लिए उत्तर परदेश पुलीस ने पुरूसों एवां महिलाओं के लिए आरची नागरिक पुलीस के पदोपर पे बैंट देखे इसका कितना है पांच हजार दूसों से लेके बीस रखा गया है आपको 2000 रुपया नए बेतन में बेतन मैट्रिक्स रुपया 21700 के अंद्रगत निमलिकित रिक्त पदों को भरने के लिए online आवेदन पत्र आवंतित किये जाते हैं बहुत बड़ी वेकेंसी है मेरे दोस्तों अधम अराम से क्या करना तैयारी करना है एक एक चीज़ को नहीं होगी कैसे आपको मैं पढ़ाऊंगा यह भी आपको बहतिन तरीके से बताने वाले तो कहीं नहीं जाए आराम से वीडियो को सब्सक्राइब के लिए आपको 6024 के लिए है आपको 16264 सबसे ज्यादा है जो पोस्ट आई है वह अत्याइब के लिए अनुसुची जाती के लिए 12650 और अनुसुची जन जाती के लिए है 1204 टोटल जो पोस्ट है वह 60244 पोस्ट है मेरे दोस्तों यह बहुत बड़ी वेकेंसी यूपी गवर्मेंट के लिए तो आप लोग अगर चाहते हो कि यूपी में पुलीस कॉंस्टेवल की एक बहतिन त्यारी करवाई जाए और त्यारी करना है तो मेरे दोस्त हमारे साथ जरूर बने रहेगा आगे आपको एक एक चीज आपको बताने वाले हैं देखें यहां पर यहां पर लिखा हुआ है कि आर्चिव नागरिक पुलीस के पद पर भरती है तो पूरीस पूरूस एवं महिल अवर्तिक दोनों ही एप्लिकेवल है एक है ना आगे देखें आपर क्या क्या दिखा हुआ है ओनलाइन आवेदन और सुल्क जम्हा प्रारम की जो तिती है ओनलाइन अस्टार्ट कितने तारिक होने वाली है तो ओनलाइन अस्टार्ट हो जाएगी आपका 27 दिसमबर से यान वालाइन आपको 27 दिसमबर से यान वरी और लास्ट पेमेंट करने का है आपको अठारा जनवरी तो एवरिटिंग आपको मैंने बता दिया हूं अब आपको बताने वाला हूं कि सुल्क कितना लगेगा एक एक चीज बताने वाला हूं देखिए आवेदन जो सुल्क है ना वह 400 रुपया रखा गया 400 रुपया रखा गया है अब आये देखते हैं कौन को लोग इस फॉर्म को भर सकते यह दिया है पैचनिक योगता क्या मांग गया देखिए भारत में विधी द्वारा स्थापित बोड़ द्वारा दसमी यानि दसमी पास विद्यारती भी इस फॉ जरूरी है या भी टुवेल्थ पास्वना जरूरी है तभी आप इस फॉर्म को भर सकते हो कि नेक्स्ट कि आयू क्या रखा गया है आयू जो है आपका 18 वर्स नियुन्तम रखा गया है देखें यहां पर लिखा हुआ है कि पुरूस अवर्तिक ने दिनांक 172023 को 18 वर्स प्राप्ट्न नौ की हो अतिय considerतिका जन्म क्या जूलाई 2001 से पूर्व टथा एक जूलाइ 2005 के बाद होना नहीं चाहिए वैसे विधियार्थी जिनका जन्मति देखें दो जिलाइ से पहले का है और एक पाँच के बाद है वो विध्यारती एप्लीकेवल नहीं होगा और महिला के लिए दे रखा है महिला की जो है वह एक साथ हजा है उनकी उमर कम से कम 18 होनी चाहिए और 25 वर्ष कि आयुपराप्त ना होनी चाहिए यानि वैसे बिद्यारती जो पाचीस वर्ष की आयुपराप्त कर लिए वह नहीं भर पाएंगें अब कि कि इतने कि बीच से अगर जर्म जुलाई से पहले और एक जुलाइद 2005 के बाद हुआ है तो इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं खास करके महिला लोग ठीक है आई एवरी तिंग आपको मैं बताऊंगा अराम-अराम से अब देखे लिखित परिच्छा लिखिध परिच्छा यानि की ल変ृस के बारे में बोल रहा है यह से अब मलती जिन पर्त्र जाएंगे से ओल मैं लीकरिट ना परेइच्छा की जाएगी लिखित परिच् Wikipedia होगी लिखित परिक्षा . पहला विसाय समान ग्ञान का है दूसरा है समान हिंदी का तिसरा आपका समान संख्यात्मक मानसिक योगता यानि कि मैथ और इसनींग का है और चौथा जो है आपका मानसिक अभिरुची है बुद्धी एम चौथा ना तार्किंग चमता है अभियरतियों को लिखित परिच्छा में गलत उतर देने के लिए रिनात्मक अंक परदान किये जाए उक्त भरती में अभियरतियों का परते गलत उतर के लिए 0.5 नात्मक परदान किया जाएगा यानि निगेटिव क्या है 0.5 एक कोशन अगर सही बनाएगा तो आपको दो अंक मिला जाएगा और एक गलत कर दिजेगा तो आपको 0.5 अंक काट लिए जाएंगे यह डिटेल्स इक परिछा एक ही दिन हांग को एक कल पाली में अथ्वा एक सेधिक दिन हो को निप्रसरपत्र के साथ सथ लिए पौई जाएगी लेकिट परिछा एक स्वब्रसपत्र गोदारस शक्었습니다 की दसा में बर्छार्तियों सम्रित बूले वाले विद्ध्यृतरतियों कि अच्छा य कि आई कि अब देखे इसमें क्या-क्या मांग गया है क्या-क्या से वह तो मैं बताए दिया कि टोटल हाइट कितना रखा गया हाइट भी है 147 देखे हाइट क्या है अनुसी जान जाते हैं कि महिलाओं के लिए जो निम्तम उचाहिए वह 147 है और अगर आप जेनरल है या फिर यगं Teraz आप 30 ॥ suas झालत है और उनके महिला की बात करें तो में लाओं के लिए 102 मान रखा गया है झालओा अब अगर पूरूस की बात क्या धिवा तो देखो यहां पर देखें यहां पर पूरुस की बता रहा है पूरुस को हाइट कितना चाहिए अगर आप जेनरल से हैं या पिर आप आतेंथ पिछला वर्ग है या अनुसी जान जाती के पूरुस वर्ग है तो आपको 168 नियुंतम उचाही रखा गया है और जो अधिक्तम है और पूरुस के लिए आपको रखा गया। सथ अनुषकी जाती के पूरुस के लिए रखा गया कितना एकस्य साथ 05 का ग्याै तो यह यह data सब जने सारह कुछ दिया गया इसमें बहुत डिटेल जनकारी के साथ आपको दिया जा रहा है तो बहूत बड़ी टेकंशिए आप जल्दी से आप लोग हो जाए तैयार क्योंकि यूपी गॉवर्मेंट भाई एक परकार से बोलो लॉंच कर दिया है यूवाओं के लिए सबसे बड़ी वकेंसी यूपी पुलिस कॉंस्टेवल करने का तो देर की सबात की और क्लास में करवाने वालाओं बहुत ही ब्यातिन तरीके से थेंक यू बबाई